Hello friends, welcome to my channel Vinay Equity. आज है 22 फरवरी और अगर आप देखें तो बिरला सॉफ्टवेयर इसका प्राइस जो है 416 पर ये क्लोज़ हुआ है। और ये शेयर मुझे अच्छा लगा क्योंकि इसके अंदर देखें तो पिछले समय में 575 से ये काफ़ी करेक्ट हो चुका है, लगभग 30% से ऊपर करेक्ट हो चुका है और आज इसका प्राइस चार सौ सोलह रुपये के आसपास है। और सबसे पहले मैं चार्ट को थोड़ा सा जूम कर लूँ, अगर पीछे मुड़कर देखें तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सितंबर से अक्टूबर महीने में, मतलब कि यहाँ पर अगर देखें तो गजब का एक कंसोलिडेट हुआ था इस स्टॉक के अंदर। और ये यही प्राइस है, अगर मैं आपको दिखाऊँ ये यही प्राइस है, ये जो ग्रीन कलर की लाइन है इसी के आसपास इसके अंदर एक कंसोलिडेट हुआ था। तो हो सकता है कि यहाँ पर स्टॉक के अंदर एक स्टॉक को सपोर्ट मिले। और इसका आर एस आई अभी पैंतीस के आसपास है, तो अभी ये ओवरसोल्ड नहीं हुआ है। और बाज़ार जो है वो काफ़ी वॉलेटाइल है वॉर के चलते, यूएस रसिया वॉर आप जानते ही हैं, इसके न्यूज़ आ रहे हैं। और अगर अगर सिचुएशन स्टेबल होती है, मार्केट स्टेबल होता है तो इसके अंदर एक थोड़ा सा उछाल आ सकता है। और अगर आप इसके अंदर ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो अगर आप देखें तो ये 380 से 400 के बीच इसके अंदर एक अच्छा सपोर्ट दिख रहा है। और इसी के 380 के नीचे थोड़ा सा स्टॉप लॉस लेकर काम कर सकते हैं। ऊपर में देखें तो अभी ये 416 का भाव है, लेकिन ये इसी के आसपास अगर ये 400 रुपये के आसपास मिले, चार सौ रुपये के आसपास मिले तो 440 से 450 तक इसके भाव इसके अंदर देखे जा सकते हैं। और अगर आप इसके अंदर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं एक या दो साल के लिए, तो मेरे ख्याल से इसी प्राइस के थे से थोड़ा नीचे, मतलब कि 340 से 380 के बीच अगर ये आए तो इसके अंदर एक या दो साल के लिए निवेश किया जा सकता है। आप अपनी खुद की रिसर्च करें और उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, कोई सिर्फ वीडियो देखकर कोई भी डिसीजन ना ले। मुझे ये कंपनी अच्छी लगी, इसके रिजल्ट भी हम देखेंगे और फंडामेंटल भी काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी बढ़िया ग्रोथ दी है इस कंपनी ने। और अब चलिए हम इसके रिज़ल्ट को भी देख लेते हैं। और ये है बिरला सॉफ्टवेयर का रिज़ल्ट और देख सकते हैं कि इसके लिए मनी कंट्रोल की वेबसाइट पर आए हैं। और ये है इसकी रेवेन्यू जो कि पिछले साल 900 करोड़ थी, वो 1100 करोड़ के आसपास हो गई है, तो इसके अंदर 20% का इजाफा। और नेट प्रॉफिट अगर देखें तो वो भी अच्छा खासा अगर देखें तो बड़ा है। और ये इसका नेट प्रॉफिट है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये 96 करोड़ से बनकर 114 करोड़ के आसपास बढ़ा है, तो इसके अंदर भी 15-20% का इजाफा। और टिकर टेप के ऊपर अगर हम देखें तो इसकी प्राइस की फोरकास्टिंग क्या की जाती है ये भी हम देख लेते हैं कि अगर देखें तो ये यहाँ पर आप देख सकते हैं ये टिकर टेप का वेबसाइट है और यहाँ पर आठ एनालिसिस इसके ऊपर कवरेज कर रहे हैं बिरला सॉफ्टवेयर के। और अगले एक साल के अंदर ये टिकर टेप के वेबसाइट के ऊपर है कि 600 हाई प्राइस जो है वो 700 रुपये के आसपास इसका अनुमान है, हो सकता है। ये टिकर टेप के एनालिसिस की बात है। और मीडियम साइज़ अगर मीडियम प्राइस देखें तो साढ़े पाँच सौ रुपये और लो प्राइस है वो तीन सौ रुपये के आसपास। और अभी मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर ये 340 से 360 या 380 के आसपास अगर ये मिल जाए तो बेहतरीन इसके अंदर अच्छा अपॉर्चुनिटी होगी बाइंग करने की। और आप जो भी क्वांटिटी बाई करें वो स्मॉल क्वांटिटी में बाई करें। फ्रेंड्स, मैं हमेशा ये सलाह देता हूँ कि आप अगर बाइंग करें तो स्मॉल क्वांटिटी में बाइंग करें और आप टुकड़ों में दो से तीन टुकड़ों में बाइंग करें या फिर आप चाहे तो पाँच टुकड़ों में बाइंग कर सकते हैं, दस टुकड़ों में बाइंग कर सकते हैं। अगर आपको इसके अंदर पाँच हज़ार रुपये का इन्वेस्ट करना है तो आप दो दो करके शेयर भी ले सकते हैं या पाँच पाँच करके दो शेयर ले सकते हैं, दो बार शेयर ले सकते हैं। तो ये थी बिरला सॉफ्टवेयर की बात। और अब हम आगे चलते हैं फ्रेंड्स। और मैंने काफ़ी अच्छी बढ़िया वीडियोस बनाई है, मैं आपको अपना चैनल पर कुछ वीडियोस जो है उसको इंट्रोड्यूस कराना चाहूँगा क्योंकि ये बहुत ही गजब की और बढ़िया वीडियोस है। आज ही मैंने एक वीडियो डाली मणप्पुरम फाइनेंस, जो कि काफ़ी ओवरसोल्ड है, आप इसको चेक ज़रूर करें, ये आप ही के फ़ायदे की बात है फ्रेंड्स। अगर आपको अच्छा लगे तो आप ट्रेड कीजिए, वरना मत कीजिए। मैं हमेशा जेन्युइन इन्फॉर्मेशन देता हूँ, ना ही मैं कोई बाइंग की या ना ही कोई सेलिंग की सलाह देता हूँ। मैं यहाँ पर डेटा शेयर कर रहा हूँ और फिर आपके ऊपर डिपेंड है कि आप उसके अंदर ट्रेड करना चाहे ना चाहे। और ये जो कि आप देख सकते हैं कि पीडीलाइट के बारे में मैंने एक वीडियो बनाई थी, ये भी आप देख सकते हैं, आज ही बनाई, ये कल बनाई थी। और अगर देखें तो ये कुछ ट्रेडिंग्स आइडिया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये नाइका, पेटीएम और सब ऐसे छः चार स्टॉक्स है। यहाँ पर अगर देखें तो ये छः स्टॉक्स है। आप इस वीडियो को ज़रूर चेक कीजिए, मेरे चैनल को ज़रूर ज़रूर चेक कीजिए, आपको बहुत ही अच्छी वीडियो जानकारी मिलेगी। और ये कोफोर्ज लिमिटेड गजब का मल्टीबैगर है, इस साल रहा है। और अदानी पावर की का भी इसके ये भी गजब का मल्टीबैगर रहा है। ये पेटीएम का वीडियोस है। और आप अगर देखें तो ये एल आई सी के बारे में मैंने काफ़ी डिटेल में असल जो है बढ़िया जो है आसान भाषा में मैंने आपको समझाया है इसका वैल्यूएशन, तो आप ये सब वीडियोस देख सकते हैं। और हमारे चैनल का जो है मेरा स्लोगन ही है कि लेट्स क्रिएट वेल्थ टुगेदर. अगर आपको ये चैनल अच्छा लगे फ्रेंड्स तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बिल्कुल फ्री है फ्रेंड्स। और अगर आपको कुछ सवाल है, आपके कुछ डाउट्स है तो मुझे आप कमेंट्स भी कीजिए, मैं आपको कमेंट्स का डेफिनेटली जवाब दूंगा। और आपको किसी भी स्टॉक के बारे में पूछना हो तो मुझे पूछ सकते हैं, मैं कमेंट में जवाब दूंगा या तो उसके ऊपर वीडियोस बनाऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं मास्टेक के बारे में। दूसरा स्टॉक है मास्टेक, ये भी मुझे एक बढ़िया IT company लगती है। ये IT company है और इसका जो करंट प्राइस है वो ट्वेंटी सिक्स मतलब छः दो हज़ार छः सौ रुपये के आसपास है। ये भी अपने हाई से बत्तीस सौ पचास से काफ़ी नीचे आया है और ये करीब करीब ट्वेंटी परसेंट के आसपास करेक्ट हुआ है। और इसका आर एस आई का लेवल अभी चालीस के आसपास है। हो सकता है कि इसके अंदर थोड़ी गिरावट और आए क्योंकि बाज़ार जो है काफ़ी वॉलेटाइल है वॉर की सिचुएशन के चलते। देखिए फ्रेंड्स, अगर बाज़ार गिरेगा तो सारे अच्छे शेयर भी गिरते हैं और अगर बाज़ार सुधरते हैं तो इसके अंदर भी एक बढ़िया तेज़ी आ सकती है। इसके अंदर भी अगर आप चाहें तो इसके अंदर आप ट्रेडिंग व्यू से मतलब कि short term view short term buying भी कर सकते हैं शॉर्ट टर्म के लिए, और लॉन्ग टर्म बाइंग भी कर सकते हैं एक या दो साल के लिए। तो इसके अंदर टारगेट्स और मतलब टारगेट्स तो नहीं पर बट मैं अगर कहूँ तो सपोर्ट कहाँ पर इसका दिखाई दे रहा है वो भी मैं आपको बता दूँ कि ये पिछले दिनों की अगर बात करें यहाँ इसी के आसपास मतलब कि पच्चीस सौ रुपये के आसपास का इसने एक सपोर्ट लिया था। आज अगर देखें तो छब्बीस सौ रुपये के आसपास है, तो मतलब हंड्रेड रुपीज़ ही पीछे है उस इस लेवल से। और यहाँ पर एक जो है दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज भी है, तो इसी के आसपास ये अभी सपोर्ट ले रहा है। और आज इसी यहाँ पर इसी ने लो बनाकर फिर से ऊपर ये दौड़ा था। तो अगर बाज़ार सुधरता है तो इसके अंदर थोड़ा सा आपको तो दिखाई दे सकता है, लेकिन अगर मेरी माने तो थोड़ा आप इसको इसको इसके अंदर आप वेट कर सकते हैं। और ये दोनों स्टॉक को जो मैंने बताया आपको, बिरला सॉफ्ट बिरला सॉफ्ट और ये स्टॉक मास्टेक, इन दोनों को आप अपनी वॉच लिस्ट में डाल दीजिए। आप इसको अपने वॉच लिस्ट में डाल दीजिए। मेरे ख्याल से एक या दो साल में इस इसके अंदर बढ़िया रिटर्न बन सकते हैं, क्योंकि इसका अब चलिए मैं फाइनेंशियल रिजल्ट भी देख लेते हैं। और उससे पहले देखेंगे टिकर टेप पर इसके प्राइस की फोरकास्टिंग क्या की जाती है। ये टिकर टेप का जो प्लेटफॉर्म है बहुत ही बढ़िया प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर एनालिसिस जो है ये अपनी प्राइस की फोरकास्टिंग दे रहे हैं। और ये तीन एनालिसिस है और तीनों के तीनों यहाँ पर बाइंग की सलाह दे रहे हैं। और टारगेट प्राइस क्या बताते हैं ये भी हम देख लेते हैं। और ये अगर देखें तो इसका जो हाई प्राइस है वो छत्तीस सौ रुपये के आसपास है, मतलब कि यहाँ पर यहाँ से चालीस परसेंट के आसपास की बढ़त। और मीडियम जो है वो चौंतीस सौ, और अगर हम इसका लो प्राइस जो देखें वो भी चौंतीस सौ रुपये के आसपास। तो मतलब कि इसके अंदर एनालिसिस का मानना है कि तीस से चालीस परसेंट की बढ़त हो सकती है। और चलिए फटाफट इसके रिजल्ट भी हम देख लेते हैं। ये मास्टेक के रिजल्ट है और इसके लिए भी हम मनी कंट्रोल की वेबसाइट पर आए हैं। और यहाँ पर देखें तो इसकी जो रेवेन्यू, ये इसकी रेवेन्यू है साढ़े चार सौ करोड़ से बढ़कर साढ़े पाँच सौ करोड़, उस इसमें भी बीस परसेंट का इजाफा, काफ़ी बढ़िया कंपनी मुझे लग रही है। और अगर देखें तो इसका जो प्रॉफिट है ये जो है फिफ्टी सेवन करोड़ से बनकर बढ़कर सेवेंटी थ्री करोड़ रहा, इसके अंदर भी बीस परसेंट के आसपास की बढ़त। और इसका ईपीएस देखें तो तेईस रुपये से बढ़कर ये चौबीस रुपये के आसपास हुआ है, क्योंकि इसकी जो इक्विटी है शेयर कैपिटल वो बढ़ी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पिछले सप्ताह जो साढ़े बारह करोड़ थी वो पंद्रह करोड़ के आसपास हुई है। तो इसके लिए इसका जो ईपीएस है वो ज़्यादा नहीं बढ़ा इसके मुनाफे के मुकाबले। लेकिन फिर भी अगर आप देखें तो अगर पूरे साल का ईपीएस भी देखें तो मतलब कि सेवेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास का ईपीएस है और ये हंड्रेड रुपीज़ का ईपीएस आ सकता है अगले क्वार्टर, चारों क्वार्टर के मिलकर। तो अगर इसका पच्चीस, अगर इसको पच्चीस से तीस टाइम का पी भी दिए तो भी ये प्राइस इसका जो है तीन हज़ार से साढ़े तीन तीन हज़ार तक आराम से हो सकता है, जैसे कि हमने टिकर टेप पे देखा। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर फ्रेंड, अगर आपको जो भी आप शेयर का ट्रेड ले, बाई या सेल करें, अपनी खुद की रिसर्च जरूर करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लें, सिर्फ वीडियो देखकर कोई भी सलाह, कोई भी डिसीजन ना ले, अपनी रिसर्च और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले और अब खुद डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी भी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर है जो मैं हमेशा देता हूँ। और जो भी काम करे वो स्टॉप लॉस रखकर करे, ट्रेड जो भी ले स्टॉप लॉस ज़रूर ले और स्मॉल क्वांटिटी में ही शेयर की बाइंग करें। बाकी पैसा आपका है तो मर्ज़ी आपकी है फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें, और अगर चैनल अच्छा लगा, अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। Thank you for watching this video.